नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो आज हम देखेंगे सबसे पहले कि मान लीजिए आपको cryptocurrency खरीदनी है इंडिया में रह के, तो आप कैसे खरीदेंगे। तो बहुत ही क्विक, बहुत ही इजी वे में बताऊंगा। तो आपको बाइनेंस पे आ जाना है। अगर मान लीजिए आपके पास बाइनेंस का अकाउंट नहीं है तो आप ऐसे आएंगे, ठीक है, यहाँ पे गेट स्टार्टेड या फिर साइन अप करके आप अपना मतलब जो नॉर्मल फ़ोन नंबर, ईमेल वगैरह डाल के आप साइन अप कर लेंगे। कुल मिला के वो तो बहुत बेसिक चीज़ है, वो आप कर लीजिएगा, ठीक है। अब जब आप साइन अप कर लेंगे तो ऐसे आपको होम पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको पूरा ये ऐसे दिखाएगा जो कुछ भी है, कैसे है। अब सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आप डिपॉजिट सेक्शन में आ सकते हैं, डिपॉजिट में आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे deposit crypto, P to P trading, buy crypto, bank deposit, ठीक है। तो अभी सबसे बेस्ट वे है पी टू पी, ठीक है। पी टू पी पे क्लिक कीजिए। जैसे ही पी टू पी पे आ जाएंगे, ठीक है, लॉगिन हो जाएंगे आप। अब यहाँ पे आप बाई पे क्लिक कर लीजिए, ये बाई पे क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ U S D T, B T C जो भी है जो आपको लेना है, तो लेट्स से हमें बी एन बी लेना है तो बी एन बी पे क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पे I N R, ठीक है, इंडियन रुपीज़ में ऑफ कोर्स, ठीक, या फिर अगर आप कहीं और किसी और कंट्री से देख रहे हैं तो आप अपना वो ले लीजिए। और ये मैनुअल है जो वो सब हमें छूने की ज़रूरत नहीं है। अब मान लीजिए आपके पास पाँच हज़ार रुपये, तो आप ये देखिए कि ये कितने, ये बंदा जो बेच रहा है ये पैंतालीस सौ से इकतीस हज़ार के बीच की बी एन बी बेच रहा है, ठीक है। लेकिन आपके पास अगर पाँच सौ है, अब सॉरी पाँच हज़ार है तो आप यहाँ पाँच हज़ार से खरीद सकते हैं। अब अगर आपके पास तीन हज़ार है तो आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। तो ये देख लीजिए, मतलब अगर आपके पास कम है तो आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा, आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आपको सस्ता पड़ेगा। अब, अब मतलब यहाँ पे आप एक और चीज़ देख लीजिए कि इसका 72.70% कंप्लीशन है, ठीक है, और 87 लोग परसेंट लोगों ने लाइक किया है। तो ये मेरे हिसाब से अच्छा आदमी नहीं रहेगा, ठीक है। जिसका कंप्लीशन ज़्यादा हो, जिसको ज़्यादा लोगों ने लाइक किया हो उसके पास जाइए, क्योंकि क्या होता है ये लोग फ्रॉड तो नहीं कर पाएंगे। अगर आप थोड़ा भी स्मार्ट रहेंगे तो फ्रॉड नहीं होगा, लेकिन ये होता है कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर लेते हैं। या क्या करेंगे, आप, आप अपना पेमेंट कर दोगे इनको और ये उधर से बी एन बी छोड़ेंगे नहीं। तो जैसे मान लीजिए अब हम इस, इस, इस बंदे से लेना है, ठीक है, और हमारे पास दो हज़ार पाँच सौ है, हमें इस बंदे से लेना है, तो हम क्या करेंगे, बाई बी एन बी पे जाएंगे, ठीक है। बाई बी एन बी पे करने पे हम यहाँ पे दो हज़ार पाँच सौ चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। अब इतनी बी एन बी मिल रही है मुझे, ठीक। अब यहाँ पे देखें इस, अ, इन्होंने अपनी कंडीशंस लिख के रख, अ, रख दी हैं। आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जब जो बैंक अकाउंट आपने इसमें ऐड किया है बी एन, अ, बाइनेंस में, ठीक है, आप वही बैंक अकाउंट यहाँ पे जो पेमेंट मेथड, आप मोर पे आएंगे तो यहाँ पे पेमेंट मेथड होगा, ठीक है। आपने जो पेमेंट मेथड इसमें ऐड किया है, ठीक है, ठीक वही, वही पेमेंट मेथड आप यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आप उसी पेमेंट मेथड से पेमेंट करेंगे, कोई नया पेमेंट मेथड यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। अब ऐसा करने के बाद आप बाई बी एन बी पे क्लिक कर देंगे।
पेमेंट मेथड सेट करने के बाद, मतलब हाँ सॉरी, ये यूपीआई, फ़ोन पे जो भी आपको चूज़ चाहिए वो आप जैसे मान लीजिए यूपीआई कर देंगे, ठीक है, और बाई बीएनबी पे चले जाएंगे तो इसका एक ऑर्डर क्रिएट हो जाएगा और ये बंदा ये मतलब मान लीजिए बाई बीएनबी पे क्लिक कर दीजिए तो ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे प्लेस हो गया तो आप इस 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 नम यूपीआई आईडी पे, सॉरी यूपीआई आईडी ये है, इस नेम पे आप पेमेंट कर सकते हैं किसी भी यूपीआई से। और जब एक बार पेमेंट कर दें आप अपने इससे फ़ोन से पेमेंट करना है तो आप पेमेंट कर दें तो ढाई हज़ार रुपये का पेमेंट करने के बाद आप नोटिफाई ट्रांसफ़र दिस, ठीक है, ट्रांसफ़र नोटिफाई सेलर, इस पर क्लिक कर देंगे तो वो नोटिफाई हो जाएगा कि हाँ आपने पैसा भेज दिया है, ठीक है। और अगर आपको वो नहीं भेजता है, मतलब वो पैसा क्या मतलब वो आपको वापस बीएनबी नहीं भेजता है, तो यहाँ पे आप एक इशू रेस कर सकते हैं। जैसे आप ये करेंगे वहाँ पे एक और जाता है तो आप इशू रेस करके आप ये कर सकते हैं, मतलब इसकी बाइनेंस के जो सपोर्ट मेंबर्स होते हैं उनकी मदद लेके आप अपना पैसा बचा सकते हैं वापस, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इंडिया में बैठे-बैठे आराम से cryptocurrency खरीद सकते हैं। अभी।